हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे कि laptop की स्क्रीन से mobile के एप्लीकेशंस कैसे चलाएं। ओके, उसके लिए हमको पहले गूगल क्रोम पे जाना होगा। गूगल क्रोम पे vysor फॉर पीसी आप एप्लीकेशंस डाउनलोड कर लीजिए। मेरे पास windows सिस्टम है, इसलिए मैंने यहाँ पे क्लिक करके windows के लिए vysor की एप्लीकेशन डाउनलोड कर ली है। ये एप्लीकेशन है, इसको अब हम इंस्टॉल कर लेते हैं। ये एप्लीकेशन हमारी इंस्टॉल हो चुकी है। ओके, अब उसके बाद ये कह रहा है कि no Android devices are connected. अब हमको mobile अपना कनेक्ट करना होगा।
अब हम अपने laptop को यू एस बी केबल के थ्रू अपने mobile से कनेक्ट करेंगे और अपने mobile में vysor application इंस्टॉल करेंगे। अब ये vysor application मेरे mobile में डाउनलोड हो चुका है। ओके, उसके बाद अपने mobile की सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में अबाउट फ़ोन में जाकर बिल्ड नंबर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर पाँच से प्रेस करते ही आप डेवलपर मोड ऑन कर चुके होंगे। डेवलपर मोड ऑन करने के बाद यहाँ पर आप डेवलपर ऑप्शन पे जाइए, यू एस बी डिबगिंग ऑन कर दीजिए ताकि ये एक्सेस हो सके। ओके,
ये आपने कर दिया। जैसे ही आपने डेवलपर मोड ओपन किया वैसे ही आपको यहाँ पे आपका फ़ोन शो होने लगेगा और यहाँ पे आप जैसे ही प्ले करेंगे आपको ये स्क्रीन शो होने लगेगी। ठीक है, याद रखिएगा डेवलपर मोड ऑन करने के लिए हर mobile एप्लीकेशन, हर mobile मॉडल के अकॉर्डिंग अलग अलग प्रोसीजर होता है। तो अगर मेरे पास ये motorola का फ़ोन है, इसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे डेवलपर मोड ऑन किया है। आपका जैसा मॉडल हो उसके अकॉर्डिंग आप सर्च कर लीजिए कि डेवलपर मोड कैसे ऑन करते हैं आपको mobile पे, then आप यहाँ पे ये प्रोसेस कर लीजिए। अब ये मैं यहाँ पे जैसे कोई भी एप्लीकेशन laptop की चला रहा हूँ और ये पूरी तरह चल रही है। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारे नेक्स्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।